France में एक सनसनीखेज वारदात के खुलासे ने वहाँ पुलिस और पब्लिक दोनों को ही सन्न कर दिया है। आप जब इस कहानी को सुनोगे तो आप भी सन्न रह जाओगे। यहाँ एक मुकदमा शुरू हुआ जिसमें खुलासा हुआ है कि एक शख्स ने अपनी बीवी को नशे की गोलियाँ देकर उसका कई अजनबियों के साथ रेप करवाया। ये सिलसिला एक दो साल नहीं, कई सालों तक चला और करीब 80 से ज़्यादा लोगों ने महिला का रेप किया। पुलिस ने सभी को पकड़ लिया है। महिला ने अपने पति का वो घिनौनी करतूत अदालत में टीवी के पर्दे पर वीडियो की शक्ल में दिखाई। सबसे ज़्यादा भरोसे का रिश्ता कौन सा है? यकीनन दुनिया में शायद पति पत्नी का रिश्ता सबसे भरोसे का ही रिश्ता कहलाता है। इस रिश्ते में दोनों एक दूसरे पर न सिर्फ भरोसा करते हैं, बल्कि एक दूसरे के साथ रहने में खुद को महफूज भी महसूस करते हैं। लेकिन France से एक ऐसा किस्सा सामने आया जिसने सीधी चोट इसी रिश्ते और उस भरोसे पर की है। France में एक ऐसे मामले ने सनसनीखेज फैला दी है जिसमें एक शख्स ने सालों साल एक ऐसी हरकत की जिसके खुलासे के बाद हर कोई हैरत में है, जबकि पुलिस वाले सकते में हैं। अस्सी से ज़्यादा अजनबियों ने उसका बलात्कार किया था और अब France में एक मुकदमा चलाया जा रहा है जिसमें एक शख्स पर आरोप है कि उसने करीब 80 से ज़्यादा अजनबी लोगों से अपनी बीवी का रेप करवाया। इल्ज़ाम इतने संगीन हैं और इतने तरह के हैं कि हर एक इल्ज़ाम में उस शख्स को सालों की सज़ा मिल सकती है। जिस खुलासे ने पुलिस को सबसे ज़्यादा चौंकाया वो ये था कि उस महिला के साथ रेप करने वालों की उस भीड़ में नेता, doctor, medical staff, journalist, jail के कर्मचारी, सेना के जवान और कई सरकारी अधिकारी शामिल हैं। अब इस संगीन इल्ज़ाम के तहत 50 से ज़्यादा लोगों पर मुकदमा शुरू हो रहा है। इस सनसनीखेज खुलासे के बाद पीड़ित, जिनका नाम है गिसेल पेलिकाट, ने सार्वजनिक रूप से ट्रायल चलाने की बात मान ली और अपना नाम न छापने का भी अधिकार छोड़कर मीडिया को छूट दे दी। उन्होंने कहा कि आप जैसे भी चाहो, जो भी चाहो, आराम से कर सकते हो। ये भी खुलासा हुआ कि वो शख्स अपनी बीवी को धोखे से नींद की गोली देकर बेहोश कर देता था और उसके बाद ऑनलाइन चैटिंग के ज़रिए अजनबी मर्दों को अपने घर पर इस वहशीपन के लिए दावत देता था। पुलिस की तफ्तीश में ये बात निकलकर सामने आई है कि कम से कम बहत्तर ऐसे लोग हैं जिन्होंने उसकी बेहोश बीवी के साथ रेप किया। द गार्डियन में छपी रिपोर्ट के मुताबिक इकहत्तर साल के डोमिनिक पेलिकॉट नाम के उस शख्स के साथ पचास और लोगों पर मुकदमा शुरू हुआ है। पुलिस की तफ्तीश का खुलासा कहता है कि डोमिनिक नींद की गोलियों को पीस कर अपनी बीवी, जो बहत्तर साल की थी, गिसेल पॉलिकेट को खाने में या शराब में मिलाकर पिला देता था।
और फिर ऑनलाइन चैटिंग से बुलाता था अजनबियों को। दवा के असर में आने के बाद जब वो पूरी तरह से बेहोश हो जाती थी, तब वो ऑनलाइन चैटिंग करके अजनबियों को अपने घर आने की दावत देता था। जो भी उसकी बात मानकर उसके घर आने को तैयार रहता था, उसके सामने डोमिनिक एक ही शर्त रखता था कि ना तो वो सिगरेट पीकर आए और ना ही किसी भी तरह का परफ्यूम लगा कर आए। डोमिनिक को डर था कि उसकी महक से कहीं बीवी की नींद न टूट जाए। घर आने वाले मेहमानों को डोमिनिक एक और निर्देश देता था, अगर बिस्तर पर उसकी बीवी हिले डुले या उसके हाथों में हरकत हो तो वो उसे छोड़कर कमरे से बाहर आ जाए, जिससे उसे पता न चलने पाए। पुलिस ये जानकर तब बुरी तरह से चौंक गई जब उसे पता चला कि ये सिलसिला एक दो नहीं बल्कि कई सालों तक चलता रहा। अपने पिता के खिलाफ चल रहे सनसनीखेज मुकदमे की सुनवाई के लिए जाते आरोपी जो होता है उसके बेटे और बेटी बीवी को जब शक हुआ तो फिर रिपोर्ट लिखाई। हालांकि डोमिनिक की बीवी ने एक बार शक के आधार पर पुलिस में 2 नवंबर 2020 को शिकायत भी दर्ज कराई थी और अपना शक जाहिर किया था कि जब वो सोकर उठती है तो उसे बड़ा ही अजीब लगता है, बदन टूटा टूटा महसूस होता है। लेकिन पुलिस के पास किसी भी तरह का कोई सुराग या सबूत नहीं था। इसके अलावा पुलिस इस बात को सपने में भी नहीं सोच सकती थी कि कोई पति ऐसी हरकत भी कर सकता है। लिहाजा पुलिस डोमिनिक को गिरफ्तार न कर सकी। हालांकि पुलिस को डोमिनिक की बातों और उसकी हरकतों से शक तो हुआ, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकी। लिहाजा पुलिस ने डोमिनिक के पीछे अब जासूस लगा दिए। इसी बीच पुलिस को इत्तला मिली कि सुपरमार्केट के इलाके में डोमिनिक उन लड़कियों की तस्वीरें खींच रहा है जो लड़कियां छोटी छोटी स्कर्ट पहनकर घूम रही थीं। तब पुलिस ने डोमिनिक को पकड़ा। पुलिस की पकड़ में जब डोमिनिक आया तो पुलिस ने उसकी तलाशी में एक यूएसबी ड्राइव हासिल की। उस ड्राइव की छानबीन के दौरान पुलिस देखकर हिल गई जब उसे एक फाइल में करीब बीस हज़ार से भी ज़्यादा न्यूड पिक्चर और वीडियो मिले। और गहराई से जब छानबीन की तो करने छानबीन करने पर पता चला कि सैकड़ों तस्वीरें और वीडियो ऐसे हैं जिसमें उसकी बीवी है जो हर तस्वीर में अलग अलग मर्द के साथ नज़र आ रही है और वो भी घर के बिस्तर पर और अश्लील हालत में। तब पुलिस ने उनको और गहराई से छानबीन की। खुलासा हुआ कि सौ से ज़्यादा बार डोमिनिक ने अपनी बीवी को अलग अलग मर्दों से रेप करवाया। बलात्कार के संगीन इल्ज़ाम में पुलिस ने अब तक इक्यावन आरोपियों की पहचान करके उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। साल भर में खरीदी 450 नींद की गोलियां। बाद में पुलिस की पूछताछ पर डोमिनिक ने अपनी करतूत कबूल कर ली। साथ ही उसने ये भी बताया कि दवा देने के बाद जब बीवी सो जाती थी तब वे ये कारनामा करता था।
पुलिस को हेल्थ डिपार्टमेंट के रिकॉर्ड से पता चला कि एक साल में उसने 450 नींद की गोलियाँ खरीदी थी। पुलिस का ये भी कहना है कि अब तक की जांच में जो भी सामने आया है उसके साथ बहत्तर लोगों ने 92 बार यानी बानवे बार बलात्कार किया, जिनमें से इक्यावन की पहचान कर ली गई है। पुलिस ने वीडियो देख देख कर एक एक कर सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। उस वक्त इनमें से ज़्यादातर की उम्र 26 से 73 के बीच होती थी। पुलिस ने बताया कि महिला को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं। जब उसे इसके बारे में बताया गया तो वो सदमे में आ गई। महिला के वकील स्टीफन बेबोनियो के मुताबिक एक सुबह वो घबराई हुई उठी, तब उसे लगा कि उसका नया हेयर कट हो गया है, लेकिन उसे समझ नहीं आया कि आखिर ये सब हुआ कैसे। बाद में जब उसे सारी कहानी पता चली और अपने पति की तमाम करतूत को अदालत में बाकायदा वीडियो में देखा तो उसने सबसे पहले डोमिनिक से तलाक लिया। महिला का कहना है कि ऐसा लगता है कि डोमिनिक को शायद कोई बीमारी है, वो मानसिक रोग से पीड़ित है। उसका अतीत भी बहुत अच्छा या साफ़ सुथरा नहीं है। उस पर उन्नीस सौ इक्यानवे में पेरिस में तेईस साल की एस्टेट एजेंट के साथ बलात्कार के बाद उसकी हत्या का भी आरोप है। फिलहाल पुलिस उस आरोपी को अपनी गिरफ्त में ले लिया है और चार्जशीट के बाद अब उस पर मुकदमा दर्ज हुआ और फिर वो अभी तक तो जेल में है। तो आज की कहानी आपको एक ऐसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।